नमस्कार आप देख रहे हैं तुटे ट्वांटी फोन यूज और मैं हूँ आपके साथ साक्षी निपान जन्पत सीटापूर के तैसील महोली के बड़ागाव रोड के करीब मस्दिद बादार से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर बंजरिया के पास जो पहले कभी ज़ाला हुआ खरता था आज वहाँ पर आठ महीने पूर में लक्षमी नारायन शुगरमील बन गया है इससे निकलने वाले प्रदूशन युक्तु जहरीले दुहे से आसपास के ग्रामिडों वे पशु पक्षियों को बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है चोटे चोटे बच्चों वे जानवरों से लेकर पशु पक्षियों पर इसका जारतर सीधा आसर पड़ रहा है लक्षमी नारायन शुगरमिल के पास एक नदी भी इस्तित है जो पिराई नदी की नाम से जानी जाती है उस नदी में पहले स्वाचेवं सुंदर जल था सभी पशु पक्षी और जानवर पानी पी कर प्यास बुझाया करते थे आज लक्षमी नारायन शुगरमिल की गंदीवे केमिकल युक्त पानी नदी में मिल जाने से एक जहर जैसा नदी का सारा पानी बन चुका है ग्रामिनों का कहना है कि पहले पिराई नदी में जानवर पानी पिया करते थे अब केमिकल युक्त हो जाने की वज़ा से जहरीला बन चुका है अगर दोके से भी जानवर परशु पक्षियों उसे पीले तो मृत्यू का भी खत्रा हो सकता है लक्षमी नारैन शुगरमिल की प्रदूशन का प्रभाव पूरी तरह से आसपास इलाकी के ग्रामिनों छोटे छोटे बच्चों से लेकर परशु पक्षियों पर भी सीधा असर देखने को बिल रहा है जो नदी कभी जानवर परशु पक्षियों की प्यास बुजाने का कारे करती थी वहीं नदी एक जहरीले पानी में तबदील हो चुकी है अब देखना यह होगा कि खबर का असर होता है और फिर खबर एक खबर बनकर ही दह जाएगी प्रशासन अनजान क्या कारवाई करता है ये तो आने वाला समय ही बताएगा